अलो फ्रेंड्स, इंडोर प्लांट हैस पावर टो चेंज अउरा आफ एनी प्लेस, आप अपने घर को एनरजाइस्ट करना चाहते हैं, तो इंडोर प्लांट से अच्छा कोई आपशन नहीं, इंडोर प्लांट घर में लगाते ही, निर्जी उसी जगह में भी जान आ जाती है यदि आप भी इंडोर प्लांट लगाना चाहते हैं, तो सबसे पहले शुरुआत करिए एलो वेरा से, देखें मैंने अपने गार्डन में ये लगाया हुआ है, और आज मैं इसे पॉर्ट में लगाकर अंदर लगने वाली हूँ आप एलो वेरा का प्लांट लेयाए और घर में किसी भी जगह लगा दीजी, इसे आप दो तीन दिन तक पानी नहीं देंगे, तो भी चलिगा, जब इसके उपर की मिट्टी की लेयर सूखी दिखे, तब इसमें पानी डाल दीजी फ्रेंड्स क्या आपको पता है कि ज़्यादा तर इंडोर प्लांट्स कम पानी डालने के कारण नहीं, बलकि ओवर वाटरिंग के कारण सर जाते हैं जब हम बड़ा सा गंबला लेकर आते हैं और उसमें छोटा सा प्लांट लगा देते हैं तो इंडोर होने के कारण पानी एवपरेट नहीं हो पाता और प्लांट्स मर जाते हैं इस एलोवेरा प्लांट्स से थोड़े ही दिनों में आप कई सारे प्लांट्स लगा सकते हैं क्योंकि साइड में इसके बेबी प्लांस निकलने लगेंगे, कुछी दिनों में जब बेबी प्लांस निकलने लगें, तो आप इसे दूसरे गंबले में लगा दीजी, ये सबसे सेफ तरीका है प्रोपिगेशन का, और दूसरा तरीका है एलो वेरा के लीफ की कटिंग से, तो ये दोनों तरीकों से आप कई सारे प्लांट्स बना सकती है लेकिन प्लांट्स में हमेशा खाट जरू डाले तो वेरा के लीव को एजिस से काट कर इसका जेल निकाल लीजे और डिरेक्ली ये जेल फ्रेश अपने फेस पे एपलाई कर सकती है क्योंकि इसमें विटामिन C, E और पीटा केरेटिन बहतायत से पाया जाता है इसलिए बहुत अच्छा नरिश्मेंट का काम करता है और बहुत अच्छा एंटी एजिंग भी है और इसी जेल को जब हम बालों में लगाते हैं तो ये बहुत अच्छा कंडिशनर का काम करता है और बालों का टेक्स्चर इंप्रूव करके बालों में शाइनिंग आती है और इसको हम scalp में लगाते हैं तो ये anti-dendruff और anti-eaching होने के कारण hair fall को भी रोकता है इसका use जो है आप weekly या fort nightly बालों के लिए कर सकते हैं और face में तो आप रोज ही इसको लगा सकते हैं ये देखिए पीकॉक भी आगया इसे वे वंडर हर्ब की खूबिया सिनने में बड़ा मज़ा रहा है मेरी माने तो एलोवेरा एक बहुत अच्छा gifting idea भी है यदि आप किसी को birthday में या दिवाली में ये एलोवेरा indoor plant gift देते हैं तो ना केवल ये उनके जगह की शोभा बढ़ाएगा बलकि इसकी leaves उनके skin और बालों को भी अच्छा करने में काम आईगी तो कैसा लगा ये आपको gifting idea अपने अगले वीडियो में कुछ और indoor plants के बारे में बात करें आई होब कि आप अपने फर्स्ट indoor plant का फोटो जरूर मेरे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर करेंगे